कोन्निचिवा मिनासान। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं सब? सरल जापानी यूट्यूब चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। आज है पार्ट 24, सम्मान सूचक उपाधियां। दोस्तों, हर समाज और संस्कृति की अपनी विशेषताएं होती हैं और उनमें एक महत्वपूर्ण विशेषता होती है शिष्टाचार की। अपने से बड़ों और छोटों को कैसे संबोधित किया जाना चाहिए, यही है सम्मान सूचक उपाधियों का आधार। जापानी संस्कृति में सम्मान और शिष्टाचार कूट-कूट कर भरा हुआ है, इसलिए वहाँ की सम्मान सूचक उपाधियों के बारे में जानना किसी भी जापानी भाषा सीखने वाले विद्यार्थी के लिए और भी अधिक महत्वपूर्ण बन जाता है। तो आइए आज के पाठ में जानें कि आधुनिक Japan में कौन-कौन सी सम्मान सूचक उपाधियों का प्रयोग किया जाता है। तो शुरू करते हैं आज का पाठ, सम्मान सूचक उपाधियां। सम्मान सूचक उपाधियां क्या होती हैं? हिंदी में अगर हम कहें तो जैसे हम श्री, श्रीमती, कुमारी, प्रोफेसर, डॉक्टर, कैप्टन या फिर नाम के बाद जैसे हम जी लगाते हैं सम्मान व्यक्त करते हुए, उसके बाद सरदार, पंडित, महाराज, माननीय, जैसे प्रधानमंत्री के लिए हम माननीय का प्रयोग करते हैं और इसी तरह से राष्ट्रपति के लिए महामहिम का प्रयोग किया जाता है। तो ये सब उपाधियां जो है यही है सम्मान सूचक उपाधियां, यानी कि जिनके जिनका संबोधन हम कर रहे हैं उनके प्रति हम अपना सम्मान व्यक्त कर रहे हैं। तो ये तो हो गई हिंदी की। इसी तरह से अंग्रेजी में जैसे mister, Mrs, captain, coach, your honour, इस तरह के जो उपाधियां हैं ये अंग्रेजी की सम्मान सूचक उपाधियां हैं। तो Japan में किस तरह की उपाधियां हैं, आइए देखें। ये हैं Japan की उपाधियां जो जो बहुत ही लोकप्रिय हैं। सबसे लोकप्रिय है san, उसके बाद sama, kun, chan, shi। तो ये जितने भी अभी हमने कहे ये सभी Honorific सफिक्सेस है, यानी कि जो नाम के बाद इन्हें हम लगाते हैं। इसीलिए san से पहले ये छोटा सा डैश यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये जो डैश है ये यही मीन कर रहे हैं कि ये जो उपाधियां हैं ये हम नाम के बाद लगाते हैं एज सफिक्स, और प्रीफिक्स के तौर पर ओ या गो लगाया जा सकता है। इनके अलावा कुछ विशिष्ट व्यक्तियों के लिए हम उपाधियां हैं, जैसे कि सेंसेई, ये शिक्षकों और अध्यापकों के लिए सेंसेई का प्रयोग होता है। सेनपाई का प्रयोग जूनियर्स करते हैं अपने सीनियर्स के लिए, ये मुख्यतः स्कूल कॉलेजों में इसका प्रयोग होता है। और इसी तरह से सेनपाई का विलोम है कोहाई, जिसके जरिए सीनियर स्टूडेंट्स जूनियर स्टूडेंट्स को संबोधित करते हैं। इनके अलावा और भी कई उपाधियां हैं Japan में, लेकिन आज के जापानी समाज में यही उपाधियां बहुत ही आम है, बहुत ही प्रचलित हैं, इसलिए इनके बारे में अब विस्तार से जानना जरूरी है और आज के इस पाठ में हम इन्हीं के बारे में जानेंगे। तो शुरू करते हैं सबसे पहली उपाधि san से। san एक ऐसी उपाधि है जिसका प्रयोग आप किसी के लिए भी कर सकते हैं। अगर आपको निश्चित रूप से नहीं पता कि किस उपाधि का प्रयोग किया जाना चाहिए किसी व्यक्ति के साथ बातचीत करते समय, तो आप san का प्रयोग कर सकते हैं। ये बहुत ही जेनरिक है और किसी के लिए भी इसका प्रयोग आप करेंगे तो कोई गलत नहीं होगा। तो ये सामान्य अर्थों में प्रयुक्त एक विनम्र सम्मान है, लेकिन यह अत्यधिक औपचारिक भी नहीं है, यानी कि बहुत ज्यादा फॉर्मल भी नहीं है, लेकिन ये फॉर्मल है। इसका प्रयोग किसी भी अपरिचित यानी कि स्ट्रेंजर्स को संबोधित करने के लिए किया जा सकता है। पद और आयु का इस पर कोई प्रभाव नहीं है। लिंग की दृष्टि से ये उपाधि निष्पक्ष है, अर्थात इसका प्रयोग पुरुष और महिला दोनों के लिए किया जा सकता है, यानी कि मर्दों के लिए भी और महिलाओं के लिए भी, और इसकी तुलना श्री, श्रीमान, श्रीमती, कुमारी जैसी उपाधियों के साथ की जा सकती है। Japan में सम्मान सूचक उपाधि लगाना अनिवार्य है, तो इस बात का ध्यान रखना जरूरी है अगर आप Japan जा रहे हैं कि वहां हर किसी के नाम के सामने के नाम के बाद सम्मान सूचक उपाधि उपाधि लगाना बहुत ही जरूरी है, वरना ये उनके प्रति असम्मान व्यक्त करने जैसा हो जाएगा। ये सबसे लोकप्रिय उपाधि है, यानी कि san जो है ये सबसे लोकप्रिय उपाधि है जिसका प्रयोग किसी भी वयस्क व्यक्ति के लिए किया जा सकता है, जैसे कि मैनेजर, सहकर्मी, मित्र, आत्म आत्मीय या कोई भी अपरिचित व्यक्ति। तो ये थी san की बातें। अब अगली उपाधि है sama। sama ये उन लोगों के प्रति अत्यधिक सम्मान प्रदर्शित करता है जो आपसे बड़े या आपसे काफी ऊंचे पद के हैं। ये अत्यधिक औपचारिक है, यानी कि ये बहुत ही ज्यादा एक्स्ट्रा फॉर्मल है और आमतौर पर व्यवसायों यानी कि बिजनेसेस द्वारा उपयोग किया जाता है, जैसे कि ग्राहकों का जिक्र ग्राहकों का जिक्र करते हुए, उद्घोषक द्वारा भीड़ को संबोधित करते हुए, देवताओं और दिव्य संस्थाओं का जिक्र करते हुए और सम्राट तथा उनके परिवार को संदर्भित या उनका जिक्र करते हुए। ग्राहक कंपनियों यानी कि कस्टमर बिजनेसेस जो हैं उनके नामों के साथ भी sama का प्रयोग किया जाता है, जैसे कि दोकोमो sama, निसान sama, टोयोटा sama आदि।
यानी कि कहने का अर्थ यह है कि आप जो अपने जो ग्राहक हैं, आपके जो कस्टमर्स हैं आपके कॉरपोरेट वर्ल्ड में और या फिर जहाँ भी आप नौकरी करते हैं या आप अगर अपनी बिजनेस चलाते हैं और आपके कुछ क्लाइंट्स हैं, तो उनके लिए आप sama का प्रयोग करेंगे, ना कि san का। और ये जो sama है ये san से अधिक औपचारिक है, तो इसकी तुलना आप सर, मैडम, पंडित या विदुषी से कर सकते हैं। तो san और sama के बारे में हम हमने जाना। अब हम आगे बढ़ते हैं। kun और chan। kun का प्रयोग दोस्तों के बीच और अपने से उम्र में छोटों के लिए किया जाता है। आजकल आप जापानी टेलीविजन पर kun और chan का अत्यधिक प्रयोग देख सकते हैं, जिनका प्रयोग निकनेम के रूप में जापानी पॉप संस्कृति में हो रहा है। kun अधिक सम्माननीय है, यानी कि chan से अधिक रिस्पेक्टेबल है, फिर भी ये अनौपचारिक ही है। इसका प्रयोग मुख्यतः मर्दों और लड़कों के लिए किया जाता है, ना कि महिलाओं या लड़कियों के लिए। kun का प्रयोग कर्मस्थल पर सीनियर्स अपने जूनियर्स को संबोधित करने के लिए करते हैं। इसमें लिंग आड़े नहीं आती, यानी कि अगर कर्मस्थल पर kun का प्रयोग हो रहा है तो ये पुरुष और महिलाएं दोनों के लिए की जा सकती है। और ये ध्यान रखें कि ये सीनियर्स ही अपने जूनियर्स को संबोधित करने के लिए कर्मस्थल पर करते हैं, वरना अगर आपके सहकर्मी हैं तो आप san का ही प्रयोग करेंगे। उधर शिक्षक वर्ग जो अपने छात्रों के लिए kun का प्रयोग कर सकते हैं, आजकल देखा जा रहा है कि वे भी san का प्रयोग करने लगे हैं। chan शब्द जो है वो स्त्रीवाची है, यानी कि फेमिनिन उसमें टच है, इसलिए उसका प्रयोग आमतौर पर बाहर, घर के बाहर नहीं किया जाता और इसमें लाड दुलार और बच्चों वाले भाव हैं। chan शब्द san से ही आया है, जैसे छोटे बच्चे तुतला कर san को chan कहते हैं, यानी कि उनकी जो तुतली बोली में जो आ, जो गड़बड़ाहट होती है तो वो san को chan कहते हैं और वहीं से ये आया है कि बच्चे san को chan कहते हैं, जो बहुत ही छोटे बच्चे हैं। तो इसलिए बहुत से बहुत छोटे बच्चों के लिए chan का प्रयोग किया जाता है और अधिकतर जो छोटी लड़कियां हैं उनके लिए इसका प्रयोग होता है। तो ये हो गए kun और chan। आशा है आपको दोनों में फर्क और दोनों का प्रयोग कहाँ करना है ये समझ में आ गया होगा। अब हम आगे बढ़ेंगे। shi, रेडियो और टेलीविज़न पर समाचार में इसका अधिक प्रयोग होता है और व्यक्तिगत संचार में, यानी कि पर्सनल कम्युनिकेशन में इसका प्रयोग नहीं होता। इसका उपयोग तब किया जाता है जब विनम्रता से अजनबियों का ज़िक्र किया जाता है और ये काफ़ी औपचारिक होता है। रेडियो टेलीविज़न पर समाचारों में इसका प्रयोग होता है। समाचार पढ़ते समय शी का उपयोग एक बार किसी व्यक्ति के परिचय के बाद तब तक उसके लिए किया जा सकता है जब तक कि किसी और का उल्लेख नहीं हो रहा हो, यानी कि सर्वनाम के रूप में इसका प्रयोग किया जा सकता है। जैसे कि हम हिंदी में जैसे हम एक बार किसी का नाम ले लिया, उसके बाद हम कहते हैं कि वे या वो या आप, इस तरह से हम जो सर्वनाम, सर्वनामों का प्रयोग करते हैं, उसी तरह से शी का प्रयोग भी हो सकता है। अब अब तक हमने जितने भी सम्मान सूचक उपाधियों के बारे में जाना, वे सभी सफिक्सेस थे। अब ओ और गो ये प्रीफिक्स हैं, यानी कि नाम से पहले ये आएँगे। तो किन के लिए इसका प्रयोग होता है? विनम्र भाषण में कुछ वस्तुओं और संज्ञाओं का ज़िक्र करते समय प्रयुक्त होता है ओ या गो। जैसे कि चा का शाब्दिक अर्थ है ग्रीन टी, यानी कि चाय, और ये जो चा शब्द ही है ये चीनी भाषा से आया है, क्योंकि चीन में चाय का सबसे पहले आविष्कार हुआ था और इसी चा से ही हिंदी में चाय शब्द बना है। तो चा का शाब्दिक अर्थ है ग्रीन टी, लेकिन इसके आगे ओ लगाकर इसे ओचा कर दिया गया है और आज Japan में इस चाय को ओचा ही कहा जाता है। इसी तरह से साकाना का अर्थ है मछली, लेकिन कई जगह आप ओसाकाना पाएँगे। इन दोनों में, यानी कि ओचा और ओसाकाना, इन दोनों में सम्मान सूचक उपाधि ओ का प्रयोग हुआ है। इनका प्रयोग पारिवारिक सम्मान सूचकों के रूप में भी हो सकता है, जैसे कि बड़े भाई के लिए जो शब्द है वो है नीसान, पर सम्मान और शिष्टता के साथ कई लोग अपने बड़े भाई साहब को ओनीसान भी कहकर बुलाते हैं, ओनीसान कहकर बुलाते हैं। तो इस तरह से ओ का प्रयोग या गो का प्रयोग नम्र आचरण के तौर पर किया जाता है, सम्मान व्यक्त करने के लिए किया जाता है। अब सेंसेई, सेनपाई, कोहाई, ये जो तीन हैं ये भी काफी महत्वपूर्ण है। सेंसेई का प्रयोग शिक्षक, डॉक्टर, वकील, राजनैतिक नेता और कलाकारों के लिए किया जा सकता है, जो उपाधि और योग्यता में हमसे बड़े हों, अर्थात उनके विशिष्ट गुणों का सम्मान करने के लिए उनके नाम के साथ सेंसेई शब्द जोड़ा जाता है।
सेनपाई का प्रयोग जूनियर छात्र अपने से सीनियर छात्रों को संबोधित करने के लिए स्कूल, कॉलेज, खेल के मैदान, जिम, स्पोर्ट्स क्लब्स आदि जगहों पर करते हैं। और सेनपाई का ही विलोम है कोहाई, और इसका प्रयोग सीनियर छात्र अपने से जूनियर छात्रों का संबोधन करने के लिए उन्हीं जगहों पर यानी कि स्कूल, कॉलेज, खेल के मैदान, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सेस, जिम आदि जगहों पर करते हैं। तो इस तरह से सेंसेई, सेनपाई और कोहाई ये बहुत प्रचलित उपाधियाँ हैं, आजकल Japan में इनका प्रयोग होने लगा है। तो दोस्तों, यही था आज का पाठ, यानी कि सम्मान सूचक उपाधियाँ, और हमने आधुनिक जापानी समाज में जो सबसे अधिक प्रचलित उपाधियाँ हैं उनके बारे में जाना। और हम इस पाठ को समाप्त करने से पहले यही कहेंगे कि अगर आपको नहीं पता कि कौन सी उपाधि का प्रयोग किया जाना चाहिए तो आप san का प्रयोग करें। और san का प्रयोग इतना जेनेरिक है कि किसी के लिए भी, चाहे आपसे छोटे हो, आपसे बड़े हो, आपका कस्टमर हो, अगर आप sama भूल गए हैं, sama का प्रयोग आपको पता नहीं है, तो भी आप san का प्रयोग कहीं पे भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसी के साथ पाठ 24 अब यही समाप्त होता है। बहुत जल्द हम 25वें पाठ के साथ फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए हमें अनुमति दीजिए। माता आईमाशो।